आज हम बनाएंगे बहुत ही सॉफ्ट और स्पॉंजी और सबसे आसान तरीके का चॉकलेट केक जिसे बनाने के लिए ना ही हमने मैदा, ना ही सूजी, ना ही अंडा, ना ही ओवन का इस्तमाल किया है और जिसे हम घर की सिंपल सी कडाई में बनाएंगे साथ ही हम बनाएंगे एक चॉकलेटी गनाश, जिसे बनाने के लिए ना ही मैंने चॉकलेट का और ना ही क्रीम का इस्तमाल किया है ये केक बहुत ही टेस्टी और सुपर सॉफ्ट बनके रेडी होता है, जिसका टेस्ट आपको बहुत जादा पसंद आएगा तो चलिए स्टार्ट करते हैं और बनाते हैं आज की चॉकलेट केक की रेसिपी अगर आपको मेरे वीडियोज अच्छे लगते हैं तो मेरे चानल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए साथ ही बल ऐकॉन का बटन दबाना ना भूले इसे बनाने के लिए हमने यहां पे लिया है एक पैकेट ओरियो बिस्किट्स ऐसे दो पैकेट ओरियो बिस्किट्स के यहां पे लग जाएंगे तो अब फ्रेंट्स इस बिस्किट्स को खोल लेते हैं और इसमें से क्रीम हमें निकाल देना है अब इस क्रीम को निकाल लेते हैं अलग बाउल में और इसी तरह से हमने सारा वाइट पार्ट और चॉकलेट पार्ट अलग कर दिया अब हम इसे पीस लेते हैं बिल्कुल एक पाउडर फॉर्म में ये देखें बिल्कुल ऐसे ये बिल्कुल अच्छे से पाउडर बन गया है इसे निकाल लेते हैं अलग बाउल में इसे कर लेंगे थोड़ा सा मेक्स अब मैं यहाँ पर डाल रही हो एक टीस्पून भर के बेकिंग पाउडर इसे कर लेते हैं अच्छे से मेक्स अब इसमें डालेंगे एक कब दूद दूद नॉर्मल टेंपरेचर पर रखा हुआ है इसे मैंने आधा डाला है और इसे मिक्स कर लेते हैं इसमें बाकी का आधा दूद दाल कर भी मिक्स कर लेते हैं तो देखिए इसकी consistency, अब इसमें डालेंगे, जो cream हमने निकाल कर रखा था, वो cream हम इसमें डाल लेते हैं, हम इसमें अलग से चीनी यूज नहीं करने वाले हैं, बस cream की चीनी से ही ये मीठा बनेगा, तो कर लेते हैं इसे अच्छे से mix, देखेंगे कि इसमें कोई भी lumps नहीं रहने चाहिए, तो देखिए ये अच्छे से mix हो चुका है, तो हमारा batter बनके ready है, यहां पर मैंने एक कडाई, preheat करने के लिए रखी थी, इसमें मैंने stand डाल के इसे preheat कर लिया है, यहां पर मैंने एक baking tray, 6 इंच का लिया है, इसमें मैंने butter paper डाल कर इसे line up करके रखा है, तो और इसे रख देंगे preheated कडाई में, इसका lid लगा कर हमें इसे low flame के उपर 35-40 मिनिट तक bake करना है, तो जब तक यह cake bake हो रहा है, हम इसकी चॉकलेटी गनाश बना के ready कर लेते हैं, तो इसे बनाने के लिए मैं यहां पर ले रही हूँ, वन थर्ड कप cocoa powder, जिसमें हम दालेंगे आधा कप भर के चीनी, दो टेबल स्पून कॉन फ्लोर, और एक कप दूद, इसमें दालेंगे एक टी स्पून भर के वनीला असंस, और बिल्कुल एक चुटकी भर के नमक, अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं, अब इसे रखेंगे गैस के उपर, और मीडियम फ्लेम के उपर, इसे 5-7 मिनिट तक हम इसे कोक करते रहेंगे, जब तक कि ये अच्छे से गाड़ा ना हो जाए, तो इसे एक साथ चलाते रहना है, तो देखिए फ्रेंट्स, ये गाड़ा हो चुका है अच्छे से, और हम गैस की फ्लेम कर देते हैं, और इसकी कंसिस्टंसी देख लीजिए फ्रेंट्स, ये बिल्कुल इस कंसिस्टंसी का होना चाहिए, अब इसे ट्रांसफर कर लेते हैं एक अलग बाउल में, और हमारी चॉकलेटी क्रीमी गनाश बिल्कुल रेडी है, बीना चॉकलेट के और बीना क्रीम के, तो इसे साइड में रख लेते हैं, और देखते हैं कि हमारा केक बेक हो गया या नहीं, तो 35 मिनिट हो चुके हैं अभी चेक कर लेते हैं कि केक अंदर से पका है या नहीं, तो इसमें मैं डाल देती हूँ एक टुदपिक, तो ये बिल्कुल क्लियर बाहर आ रही है, ये देखिए, तो हमारा केक अच्छे से बन चुका है, तो इसे बाहर निकाल कर इसे ठंडा होने देंगे एक घंटे के लिए, एक घंटे बात देखिए फ्रेंट्स, ये कितना स्पॉंजी और कितना जालीदार लग रहा है उपर से, तो इसे अब डी मोल्ट कर लेते हैं, इसके एक पेट रखके इसे उलट देते हैं, हलके से टैप कर लेंगे, और ये देखिए, केक अच्छे से बाहर निकल आया है और पॉफेक्ट जालीदार और स्पॉंजी केक रेडी है, अब इस केक को रख लेते हैं, एक जाली के उपर और उपर से पोर करेंगे हमारा रेडी गना देखिए, गनाश कितनी फ्लोई, क्रीमी और एकदम बढ़िया लग रही है, तो गनाश केक्यों पर अच्छे से फैल गई है, अब केक को हम गानिश कर लेते हैं, श्रेड़ेट चॉकलेट से वैसे फ्रेंट्स आपको जिस भी चीज से गानिश करनी है आपके केक को आप कर सकते हो, तो देखिए कितने आसानी से और कितने कम इंग्रेडियंट्स के साथ हमारा चॉकलेट केक बनके रेडी है, तो मैं आपको केक कट करके दिखाती हूँ कि ये अंदर से कैसे लग रहा ह देखिए काटने से पता चल रहा है, ये कितना सॉफ्ट और स्पॉंजी बना है, और ये देखिए हमारा केक कितना अच्छे तरे से बना है, बिलकुल मॉइस्ट और एकदम पॉफेक्ट डिलिशियस लग रहा है, तो देखा आपने कितना आसान था ये चॉकलेट केक बनाना ना कोई अंडा, ना ओवन, ना मैदा, ना सूजी, और ना ही कोई चॉकलेट, ना क्रीम, बहुत ही कम इंग्रिडियन्स के साथ ये मॉइस्ट और सुपर डिलिशियस केक बनके रेडी है, जो बहुत ही टेम्टिंग और सुपर सॉफ्ट लग रहा है, तो फ्रेंट्स, एक बार जरूर से जरूर आप इस चॉकलेट केक की रेसिपी को ट्राइ करके देखें, आपको और आपके फैमली को ये केक बहुत ही पसंद आएगा, तो अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लेगी हो, तो इसे लाइक जरूर कर दीजिए, चैनल को लाइक शेर सब्स्राइब करना ना भूले, मिलते हैं मेरी अगली रेसिपी के साथ, थैंक यू सो मच पर वाचिंग, टेक के सी यो सून